ओके गाइस, तो दिस इस दे शिक्स, 10 मिनुट में 10 कोशिंट सम को देखना हो, देखते हैं, फर्स कोशिंट हमारा किस तरह से हैं? The difference between the simple interest and the compound interest on a certain sum for a period of 3 years is इतना, at a 10% per annum. तो देखो 10% per annum के लिए SI percent कितना रहेगा हमारा, 30%, SI percent रहेगा 3.1%, तो इनका difference हो जाएगा 3.1%, 3.1% की जो value देखे रखी है, this is 263.5, देखे रखी है, point से point हट जाएगा, तो find the sum, sum बताना है, 31 से this is हमारा cut हो जाएगा, 31 से कितने time जाएगा, this is 7 time, 20 बन होता है, तो 8 time जाएगा, obvious ही बात है, 8 time कितना होता है, 248 होता है, तो बच्चे का कितना, 15 और यह आपका 5 है, तो 31 से कितने time, 5 time, तो 1% की वाएगा this, तो 100% की वाएगा this, यानी की option नमर है, next question, the difference between SI and CI on a certain sum 5% per annum, two years is इतना, तो देखो SI percent कितना हो जाएगा, देखो difference बताना है, तो SI percent हो जाएगा 10% और CI percent 10.25% तो जाएगा, 0.25% और उसकी जो value है, this is 105, 0.8 की 20 दर पे लागा देंगे, हमको बताना है, find the sum, तो 4 से multiply this side, 4 से this side, 4 से दर पे multiply करेंगे, तो कितना हो जाएगा, 420, तो 420 और 2 0, 420 तो 0, next question, रमीज बोरो दिस टाइप आफ मनी फ्रॉमा बैंक एट रेट ऑफ 12% पर रेनम, for two years, at a simple interest, okay, and lend the same money to the mahees, at the rate of 12% पर रेनम, two years, but he charge compounded, what is the overall gain, तो देखो, जितना मनी उसने लिया, उसने क्या कर दिया, lend कर दिया, तो 12% two years, यानि कि SI उसने इतना interest उसे देना पड़ेगा, 24% का उसे पे करना पड़ेगा, बैंक को लिकेन उसे मिलेगा, कितना 12% two years के हिसाब से 25.44% उसको मिलेगा कैसे अपने दोस्ते से, तो इतना उसे मिलेगा, इतना देना पड़ेगा, तो कितना difference हो रहा है, इन दोनों का, इन दोनों का difference हो रहा है, 1.44% इतना उसको profit हो, कितने का, 3000 का, sorry, 30,000 का, तो अगर मैं 0.7% से 400 अटा दूं, तो मेरे पास क्या बचता है, 344 का just three time कर दूंगा, तो कितना हो जागा, 132, So this is 300 and 132, कितना होता है, 432, अप्चान अबाग सी, next देख लेगे, okay, so a sum of money lent at compound interest 10% per annum is paid back to the three equal installments, of rupees इतना, find the sum, तो इतने की installments तो 2662 पॉन ले लेंगे, तो 1 upon में कितना आजाए का, 1 plus R upon 100, तो 1 plus R upon 100, यानि R की value कितनी है, इतना हो जाएका, 10 रखेंगे, 0 सी 0 गटे जाएका, तो 11 upon 10, तो 11 upon 10 आएगा, तो ऊपर पहुँच जाएका, 10, तो नीचे 11 आजाएगा, फिर कितना आएगा, 1 upon 1 plus R का square होता है, this is 100 upon 121 पहुँच जाएगा, फिर इधर पहुदा है, 1 upon 1 plus R upon 100 की power 3, यानि कि this is 1000 upon में कितना हो जाएगा 1331 हो जाएगा तो इदर से 10 upon 11 में common ले लूँगा तो this is 10 upon 11 इदर common आ जाएगा तो 1 plus इदर पर बचेगा 10 upon 11 plus this is हमारा बचेगा 100 upon 121 ठीक है so 11 से this is 2 time and then 4 time and then again 2 time so this is 242 हो जाएगा तो 10 हो जाएगा इदर पर comment मतब LCM ले लूँगा 121 तो इदर प्रचेगा कितना 121 plus में इदर पर 11 से this is 11 times 110 this is 100 हो जाएगा okay so 121 से this is हमारा 2 time cut हो जाएगा तो 20 आ जाएगा इदर पर अंदर LCM मतब प्लस कर देंगे तो this is 31 और this is 300 तो 331 इसका multiply कर देंगे तो कितना हो जाएगा 6620 ओके 6620 कहां पर नमरी नेक्स कोशन दिखते हैं a box contains four red six black and six x pink color ball if two ball are taken at random so the probability of getting both black is इतना so देखो बोद ब्लेक होना चाहिए यानिकि 62 अपन में total कितना है this is four and this is 10 and this is four and six ten x यानिकी 10 प्लस x c2 रिकोल में जो प्रॉइल्टी इस इस बन बाई 7 इस तू बोल्स निकाल लेगे तो यहां पर बनेगा six into five अफ़ान में कितना बनेगा 10 प्लस x 9 प्लस x ओके और रिकोल में कितना बनने वाला है तो यहां पर हमारा नीचे 7 आना चाहिए अब 7 इदर तो बनेगा नहीं पर नाइन और 10 बढ़ा है तो एक को किसी प्लस x इस वाला हो जाएगा तो हुटिवा हैं आफ टन सब्सक्राइब गास और टो गज़ा है ऑन फाम इंटेवर नहीं फाइगा तो यह वाला सिधा सिधा आपका special condition वाला question है ज़र पर सिधा बनेगा आपका 7 की power rate तो 7 की power rate कहां पे option number D, E कहीं पे नहीं है यानि कि option number E अगर यह 7 की power rate है तो यह otherwise हमारा answer यह हो जाएगा ठीक है next question दिखते है in how many different ways can the letter of potency be arranged so that such way that the wobbles always come together, wobbles come always together और E खटा आजाएगा हमारा तो यह एक bundle हो गया तो P बचा, T बचा और N बचा, C और Y तो कितने हो रहे है 1, 2, 3, 4, 5, 6 है नहीं 6 factorial और यह जंबल दो सकते हैं यह 2 factorial so this is हमारा 720 और 6 की value कितने होती है यह 120 होती है and this is हमारा कितना हो गया 2 factorial sorry 6 की value 720 होती है और यह 2 का faculty है 2 इसका multiply कर देंगे तो 1, 1, 1, 1, 4, 0 हो जाएगा, 1, 4, 0 option होती होती है so next in a bag if bag contains if a bag contains 20 fruits which includes 7 orange, 8 guava and remaining are mango if 6 fruits are drawn at random from the bag then find the probability of selecting 5 guava and 1 mango so 5 guava and 1 mango चाहिए तो 5 guava चाहिए तो 8 सी 5 okay one mango चाहिए तो mango कितने है this is 7 and 15 होगा 15 की बाद 5 इदर पे होगे remaining है because 20 है total तो 5 c1 upon में total कितने हो जाएंगे total हो जाएंगे because 6 चाहिए तो 6 चाहिए तो total हो जाएंगे 20 c6 so this is हमारा answer हो रहा है ऐसा दिख लो का पह है 8 c5 देखो का पह है गल्स as to include exactly one girl एक गल तो होने ही चाहिए तो 4 सी बन और बाकी ले लें हम लोग बहुत जानी कि 60 कितना 5 student चाहिए तो 64 okay so this is 64 और हो गया because exactly one हम को गल चाहिए तो exactly मतलब एक ही गल चाहिए तो यही हमारे वे बनेंगे तो this is what this is 62 62 कितना होता है 6 into 5.1 में 2 2 से this is 3 time this is 15 और यह आपका 4 4 into 15 कितना हो जाएंगे 60 बे तो option अबरी next question and examinee is required to answer 6 questions out of the 12 questions which are divided into 2 groups each containing 6 questions and he is not permitted to answer more than 4 questions from any 2 group okay so in how many ways can we answer 6 questions 6 questions कैसे दे सकता है तो 64 4 से जादा तो दे नहीं है दूसरे group देखो पहले group में 6 questions है दूसरे group में 6 questions है तो 64 4 से जादा देना नहीं है तो बकाय में वो कितना देदेगा 6 C2 ठीक है तो पहला भी तो यह हो गया दूसरा भी हो सकता है कि पहले में वो 3 देदे and दूसरे में 3 दे तो इसको देखो यह क्या होता है 62 होता है this is also 62 this is 62 this is 62 62 62 कितने 62 26 c2 into 6 c2 okay so यह हमारा कितना होता है 15 into 15 यानि 15 into 15 कितना होगे 225 यानि कि 450 होगे इसका multiply कर देंगे और यह 63 63 63 कितना हो जाएगा हमारा 6 into 5 into 4 upon में 3 into 2 2 से cut कर देंगे तो 2020 into 20 कितना हो जाएगा 400 हो जाएगा तो इन दोनों प्लस कर देंगे तो कितना हो रहा है 850 यह रहा है so this is हमारा answer तो done काने कितना होगे ओगे नेक्स सेशन देखते हैं फिर क्या है मारे बास